सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो भाई एक और नई unboxing के साथ मैं फिर हाजिर हूं और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं मिंडा के अंदर लॉक किट ली है हमने, सुपर स्प्लेंडर की भी है हमारे पास और HF Deluxe की है। दोनों के unboxing करेंगे, प्राइस देखेंगे कितना इसके ऊपर डिस्काउंट मिल जाता है, क्या क्या कंप्लीट लॉक किट के साथ निकलता है हम वो भी देखेंगे और मिंडा की क्वालिटी देखेंगे भाई लॉक किट के अंदर मिंडा की क्वालिटी कैसी है। तो बने रहिए वीडियो में, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं लॉक किट। ये है सुपर स्प्लेंडर न्यू मॉडल की कंप्लीट लॉक किट जो हमने ली है मिंडा के अंदर। फटाफट इसको अनबॉक्स करें, उससे पहले हम इसका पार्ट नंबर वगैरह देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है लॉक किट और ये इसका पार्ट नंबर है और लॉक किट के साथ जितने भी लॉक निकलने वाले हैं सब यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। फटाफट हम देख लेते हैं। देखिए ignition switch cum steering lock आप देख सकते हैं और इसमें वन पीस आपको टूल बॉक्स का लॉक मिल जाएगा और वन पीस फ्यूल टैंक की कैप मिल जाएगी और एक हेलमेट लॉक मिल जाएगा जो बैक साइड में लगता है और किट के साथ आपको दो की मिल जाएंगी। सुपर स्प्लेंडर न्यू मॉडल की ये कंप्लीट लॉक किट है, नौ सौ उनतीस रुपये इसकी एम आर पी है, दिसंबर दो हज़ार बाईस मैन्युफैक्चरिंग डेट है। फटाफट हम इसको ओपन करते हैं और निकालते हैं डिब्बे से बाहर। तो भाई बॉक्स हमने ओपन कर दिया है, देख सकते हैं कुछ इस तरीके की पन्नी के साथ ये कंप्लीट लॉक किट आती है। पन्नी के ऊपर भी कंप्लीट मिंडा लिखा हुआ है। तो फटाफट इसको निकाल लेते हैं बाहर और देखते हैं भाई क्या इसकी क्वालिटी रहने वाली है। फ्यूल टैंक की कैप है, आप देख सकते हैं, और बाकी के भी लॉक हैं, हम वो उनको भी बाहर निकाल लेते हैं। तो इसको रख देते हैं साइड। सबसे पहले बात करते हैं भाई इग्निशन स्विच की। तो देख सकते हैं दो चाबी आपको इसके साथ मिल जाएंगी और चाबी के ऊपर भी मिंडा लिखा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ भी मिंडा लिखा हुआ है और यहाँ भी मिंडा लिखा हुआ है। और लॉक की बात करते हैं तो भाई लॉक देखिए आवाज़ आपके सामने है, बहुत ही अच्छी तरीके से ये काम कर रहा है। दो वायर का इसके अंदर आपको कपलर मिल जाएगा, दो वायर का कपलर ही आता है न्यू मॉडल के अंदर। स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल के अंदर चार वायर का आता था और सुपर के अंदर जो है वो दो वायर का आता है। देख सकते हैं लॉक की क्वालिटी भी भाई बहुत ही बढ़िया है मिंडा के अंदर। और देखते हैं कहीं मिंडा लिखा हुआ है इसके ऊपर या नहीं। यहाँ पे देखिए कुछ नंबर लिखे हुए हैं और मिंडा शायद कहीं लिखा होगा इसके ऊपर, दिखाई नहीं दे रहा है कहाँ मिंडा लिखा हुआ है, लेकिन मिंडा कहीं लिखा होना चाहिए। यहाँ पे देखिए स्पार्क लिखा हुआ है, शॉर्ट में लिखा हुआ है, यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं स्पार्क मिंडा। चलिए लॉक को रख देते हैं साइड और एक ही आपको टूल बॉक्स का लॉक मिल जाएगा। देख सकते हैं भाई टूल बॉक्स का एक ये लॉक है और एक लॉक आपको इसके अंदर हेलमेट लॉक मिल जाएगा जो बैक साइड में लगता है। देख सकते हैं हेलमेट लॉक है, यहाँ पे आप हेलमेट अपना लगा सकते हैं लॉक करने के बाद। और अब बात करते हैं भाई फ्यूल टैंक कैप की। तो एक फ्यूल टैंक की कैप आपको इसके साथ मिल जाएगी, देख सकते हैं फ्यूल टैंक की कैप है ये। और क्वालिटी भाई इसकी भी बहुत ही बढ़िया है फ्यूल टैंक की कैप की, देख सकते हैं आप। ये फिनिशिंग भी इसकी बहुत ही बढ़िया है कंप्लीट लॉक किट की। और यहाँ पे देखिए चाबी जैसे ही हम ऑन करते हैं तो ये खुल जाता है और इसको सिर्फ पुश करना होता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पुश लॉक, यानी कि आप इसको पुश करेंगे और ये लॉक टक्की के अंदर लग जाएगा। तो भाई ऑल ओवर क्वालिटी की बात करते हैं तो भाई मिंडा के अंदर कंप्लीट लॉक किट की सुपर स्प्लेंडर की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। चलिए अब इसको रख देते हैं साइड और अब बात कर लेते हैं HF Deluxe की। ये है HF Deluxe की कंप्लीट लॉक किट जो हमने ली है मिंडा के अंदर। फटाफट इसकी unboxing करें उससे पहले हम इसका पार्ट नंबर वगैरह देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है लॉकेट, ये इसका पार्ट नंबर है और जितने भी पार्ट लॉकेट के अंदर निकलने वाले हैं सब यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। अगर बी एस सिक्स की हम बात करते हैं कंप्लीट लॉकेट उसकी अलग है और बी एस सिक्स से पहले की अगर हम बात करते हैं बी एस फोर की, उसके अंदर भी दो किटें हैं और एक HF Deluxe की किट के अंदर जो new model में किट है फ्यूल टैंक की कैप कुछ इस तरीके की आती है जैसे कि ये सुपर स्प्लेंडर की है, और ओल्ड वाली के अंदर पैशन ओल्ड की जैसी कैप होती है, स्टील का जो उसके अंदर होता है फ्यूल टैंक की कैप कुछ इस तरीके की आती है। तो अब हमें देखना है कि भाई इसके अंदर कौन सी वाली ये किट है और कौन सी वाली कैप इसके अंदर निकलने वाली है। बाकी का आपको जितने पार्ट सुपर स्प्लेंडर की किट में निकलने वाले हैं सभी पार्ट इसके अंदर भी निकलने वाले हैं। देख सकते हैं आप, स्टीयरिंग लॉक भी मिल जाएगा आपको, फ्यूल टैंक की कैप है, एक टूल बॉक्स का लॉक है, दो चाबी इसके अंदर मिल जाएंगी और एक हेलमेट लॉक भी है। एम आर पी की बात करते हैं तो आठ सौ सतहत्तर रुपये इसकी एम आर पी है, जनवरी 2023 इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है। तो फटाफट इसको हम ओपन करते हैं और निकाल लेते हैं बाहर, देखते हैं भाई क्या क्या इसके अंदर निकलने वाला है और कौन सी ये किट है। तो भाई ये हमने बाहर निकाल ली है। जैसा कि मैंने आपको बताया था भाई दो मॉडल के साथ ये किट आती है। ये सी डी डिलक्स की किट है ओल्ड मॉडल की, देख सकते हैं ओल्ड मॉडल का ये ढक्कन है। तो फटाफट हम इसको निकाल लेते हैं पन्नी से भी बाहर और देखते हैं भाई इसकी क्वालिटी। तो भाई देख सकते हैं सब कुछ सेम मिल जाएगा आपको। ये एक टूल बॉक्स का इसके साथ लॉक मिलता है और एक हेलमेट लॉक मिल जाएगा जैसा कि हमने सुपर स्प्लेंडर के अंदर देखा था। और बात करते हैं इग्निशन स्विच की, तो एक इग्निशन स्विच मिल जाएगा इसके अंदर। HF Deluxe का अलग है और सुपर स्प्लेंडर का अलग आता है। और कपलर की बात करते हैं तो दो वायर का कपलर है। सी डी डीलक्स की ये लॉकेट है, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए चाबी के ऊपर भी यहाँ पे मिंडा लिखा हुआ है। अगर हम बात करते हैं भाई फ्यूल टैंक की कैप की, तो ओल्ड मॉडल वाली फ्यूल टैंक की कैप है, आप देख सकते हैं। पैशन ओल्ड के अंदर भी कुछ इस तरीके की फ्यूल टैंक की कैप आती है और HF Deluxe की ये किट नहीं है, old model C D deluxe की ये किट है, देख सकते हैं भाई कुछ इस तरीके की है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था new model के अंदर कुछ इस तरीके की कैप आती है HF Deluxe के अंदर। तो ये ओल्ड मॉडल की किट है भाई। क्वालिटी की बात करते हैं तो क्वालिटी मिंडा के अंदर बहुत ही बढ़िया है लॉक की, और एम आर पी तो मैंने आपको दिखाई है। तो भाई लॉक किट की एम आर पी एक बार और देख लेते हैं कितनी है और कितना इसके ऊपर डिस्काउंट मिल जाएगा। देखिए H F C D deluxe की जो एम आर पी है आठ सौ सतहत्तर रुपये है और रिटेल में अगर हम इसको ख़रीदने जाते हैं तो बीस परसेंट लेस तो हमें इसके ऊपर मिल ही जाएगा और इसके ऊपर भी हमें बीस परसेंट लेस मिल जाएगा। लॉकेट की जितनी भी लॉकेट आप खरीदेंगे मिंडा के अंदर बीस परसेंट मेरे हिसाब से डिस्काउंट मिलना चाहिए और नौ सौ उनतीस रुपये इसकी एम आर पी है, इसके ऊपर भी बीस परसेंट लेस मिल जाएगा। होलसेल के अंदर अगर आप ख़रीदते हैं आपकी एक शॉप है, अगर आप इसको बेचना चाहते हैं, डील करना चाहते हैं तो अच्छा खासा डिस्काउंट इसके ऊपर मिल जाता है। क्वालिटी की बात करते हैं, क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। तो भाई ये छोटा सा वीडियो था, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं किसी और दिन किसी नई unboxing के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।